हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Calcitas D three soft gel capsule के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं, इसके प्राइस क्या है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले बता दें, अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। साथ ही बगल में बेल आइकन की घंटी है, उसे ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली नए नए मेडिसिन की जानकारी रोज़ाना आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसके कंपोजिशन की, जो Calcitas D three soft gel capsule है, इसकी कंपोजिशन क्या है। तो इसमें Cholecalciferol soft gel capsule है। दोस्तों, ये इसकी कंपोजिशन है, जो इंटास फार्मा कंपनी की दवा है। दोस्तों, इसमें एक पत्ते में चार कैप्सूल आती है। बात कर लें इसके बेनिफिट्स की, कि इसके किस बीमारी में यूज़ किया जाता है। दोस्तों, इसका यूज अगर आपके जॉइंट्स में कहीं भी दर्द हो रहा है तो उस, उसको ठीक करने के लिए इस सॉफ्ट जेल कैप्सूल का यूज कर सकते हैं। या दोस्तों, आपके घुटने में दर्द हो रहा है, उठने बैठने में दिक्कत हो रही है, चलने फिरने में तकलीफ़ हो रही है, चल फिर नहीं पा रहे हैं, घुटने से कट कट की आवाज़ आ रही है, तो उस कंडीशन में इसका यूज किया जाता है। या आपके रीढ़ की हड्डी में पेन हो रहा है या रीढ़ की हड्डी में दिक्कत हो रही है, उठने बैठने में परेशानी हो रही है, तो उस कंडीशन में इसका यूज कर सकते हैं दोस्तों, काफ़ी फ़ायदेमंद है। या आपको इंजरी हुई है या एक्सीडेंट की वजह से हड्डी में टूट गई है तो उसमें दर्द हो रहा है, तो उस कंडीशन में इसका यूज कर सकते हैं, काफ़ी फ़ायदेमंद है। या जॉइंट्स में कहीं भी पेन हो रहा है तो उस कंडीशन में इसका यूज किया जाता है। ये vitamin d3 की जो कमी है उसे पूरा कर देता है दोस्तों। vitamin d3 की कमी को पूरा करने के लिए इस कैप्सूल का यूज किया जाता है। ये सॉफ्ट जेल कैप्सूल है दोस्तों, एक पत्ते में चार कैप्सूल आती हैं। दोस्तों, बात कर लें इसके यूजेस की कि इसका यूज कैसे करते हैं। दोस्तों, इसका यूज़ रात में सोते समय एक गिलास दूध के साथ इसका सेवन करें, दूध के साथ इसका सेवन करेंगे दोस्तों। दोस्तों, हफ्ते में एक टेबलेट या एक कैप्सूल जो है उसे लेना है। एक कैप्सूल हफ्ते में एक बार ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों महीने में एक माह में चार कैप्सूल लेना है, हफ्ते में एक कैप्सूल। दोस्तों, अगर बच्चों में इसका यूजेस की बात कर लें कि बच्चों में इसका प्रयोग करते हैं या नहीं करते हैं, तो दोस्तों बच्चों में इसका प्रयोग करने से पहले एक बार डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें, क्योंकि दोस्तों डॉक्टर मरीज़ की कंडीशन या बच्चे की अवस्था को देखकर उसके डोजेस के बारे में बता सकते हैं। कि डॉक्टर उसे लेने के लिए रिकमेंड करते हैं तो आप उसे बेझिझक ले सकते हैं दोस्तों। नहीं तो दोस्तों आप डॉक्टर के सलाह पर ही इसका यूज करेंगे। फ्रेंड्स, बात कर लें इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस है दोस्तों एक सौ पच्चीस रुपये में किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। काफ़ी फ़ायदेमंद दवा है दोस्तों। इंटास फार्मा कंपनी की दवा है, काफ़ी जानी मानी कंपनी है।
इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लें तो मतली या उल्टी हो सकती है, या बॉडी में कहीं भी रेडनेस हो सकती है, या वो कुछ चकत्ते हो सकते हैं, स्किन में कहीं भी चकत्ते हों या रेडनेस हो तो उस कंडीशन में इसका यूज बंद कर दें, या और कोई समस्या हो दिखाई दे दोस्तों आप समझ जाइएगा कि ये कैप्सूल आपको सूट नहीं कर रहा है और आपको साइड इफ़ेक्ट पहुंचा रहा है, तो उस कंडीशन में इसका यूज बंद कर देना, क्योंकि दोस्तों ये आपको सूट नहीं कर रहा है तो इससे यूज करना बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों इसका यूज़ तुरंत बंद कर देना है, नहीं तो आपको और भी दुष्परिणाम ज़्यादा हो सकते हैं। फ्रेंड्स, इसका यूज vitamin d3 की कमी को पूरा करने के लिए किया जाता है। दोस्तों एक गिलास दूध आप पीते हैं विटामिन की कमी को पूरा करने के लिए, दोस्तों ये उससे भी अच्छी एवं कारगर दवा है। ये विटामिन डी की कमी को पूरा कर देता है, क्योंकि दोस्तों हफ्ते में एक कैप्सूल लेना है रात में दूध के साथ, इसका सेवन करें, काफ़ी अच्छी एवं फ़ायदेमंद दवा है। दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर दें दोस्तों। दोस्तों रोज़ाना आपको ऐसे ही मेडिसिन से जुड़ी जानकारी इस चैनल पर मिलती रहेगी। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।